नमस्कार, आज का हमारा वीडियो वाटर इस पैरामीटर पे है। अभी देखिए, वाटर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल रोल प्ले करता है hydroponics में। अगर आप वेजिटेबल्स में देखेंगे या फिर hydroponic fodder में देखेंगे, वाटर ही एक जो मीडियम है जिसके थ्रू हम न्यूट्रिएंट्स को प्लांट को सप्लाई करते हैं। और अगर स्पेसिफिकली अगर हम fodder के बारे में बात करेंगे तो इसमें कोई दूसरा मीडियम ही नहीं होता है, सिर्फ एक ही मीडियम होता है, वाटर। सो वाटर को हमको बहुत सही तरीके से हैंडल करना पड़ता है। hydroponic fodder में स्पेशली जो न्यूट्रिएंट्स ऐड किया जाता है, जब हम न्यूट्रिएंट्स ऐड करते हैं पानी के अंदर तो उसका पीएच टीडीएस चेंज हो जाता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप कभी भी शुरुआत करेंगे प्रोडक्शन करने के लिए, आपको अगर प्लांट डालना है तो पहली बात आपको आपके पानी का testing करना पड़ेगा। पानी का testing करने के बाद पता चलेगा हमें कि आपका पानी का पीएच कितना है, वो छः है कि सात है कि आठ है। सो ऑन that basis हम डिसाइड करते हैं कि पानी के अंदर न्यूट्रिएंट्स कितना ऐड करना है, उसके हिसाब से फिर हम प्लांट्स को न्यूट्रिएंट्स सप्लाई करते हैं। कौन से कौन से दो चार चीज़ें मैं आपको बोलूँगा कि आपको वो ध्यान में रखना है fodder उगाने के टाइम में। पहली बात, बेसिकली हम जब पानी यूज़ करते हैं इस सिस्टम के लिए तो हम बेसिकली बोर का पानी यूज़ करते हैं या फिर वेल का पानी यूज़ करते हैं। तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि आपका पानी सॉफ्ट है कि हार्ड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करता है। तो बेसिकली जब हम खेत में यूज़ करेंगे तो वो हार्ड वाटर होता है। अगर पानी ज़्यादा हार्ड रहेगा तो हमें fodder उगाने में दिक्कत आती है। तो ये चीज़ हमको ध्यान में रखना है, जिसको हम टीडीएस बोलते हैं, टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स बोलते हैं। तो उसका एक टीडीएस का एक कैलकुलेशन किया जाता है। अगर आपका पानी 300, 400, 500, 800, 1000 पीपीएम के आसपास चला जाएगा तो हमें fodder उगाने में दिक्कत आती है। तो ये जितना कम होगा उतना आपका fodder अच्छा उगेगा। सॉल्ट्स कम होने चाहिए, ठीक है, ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। पानी का पीएच आपका सात के आसपास होना चाहिए। अगर वो ज़्यादा एल्कलाइन होगा या फिर ज़्यादा एसिडिक होगा तो हमारा fodder ख़राब हो जाता है। तीसरी चीज़, जब हम पानी को यूज़ करते हैं, पंप के थ्रू इसको सप्लाई करते हैं, तो उसमें फ़िल्टर होना बहुत ज़रूरी है। क्या होता है कि बोर में से हम जब पानी निकालते हैं तो उसमें से मिट्टी का पार्टिकल्स भी आ जाता है, वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है। तो जब वो fodder के ऊपर गिरता है तो हमें पता नहीं चलता है कि ये फंगस या मोल्ड किसके वजह से आया है। तो अगर हमारा पानी ख़राब होगा, ख़राब इन द सेंस कि अगर उसके अंदर कुछ सॉइल या मिट्टी का पार्टिकल्स रहेगा तो वो भी एक कारण हो सकता है कि हमारे fodder में फंगस या मोल्ड हो सकते हैं। तो एक तीन चार चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। आपके जो वाटर सिस्टम को फ़िल्टर यूज़ करना है, पानी का पीएच चेक करो, पानी का टीडीएस चेक करो, क्योंकि जब भी आप न्यूट्रिएंट्स ऐड करेंगे तो उसका पीएच टीडीएस चेंज हो जाता है। ज़्यादा एसिडिक हो गया तो आपका प्लांट ख़राब भी हो सकता है। तो एक तीन चार चीज़ों को ध्यान में रखो। अगर ये सिस्टम अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको अड़चन नहीं आएगी। और एक पॉइंट मुझे आपको बताना है कि पानी का जो टेम्परेचर होता है वो अगर कोल्ड रहेगा, बहुत मतलब बीस के नीचे होगा, दस डिग्री, बारह डिग्री, पंद्रह डिग्री रहेगा, तो ऐसे पानी के अंदर अगर आप सीड को सोकिंग के लिए डालेंगे, स्प्राउटिंग के लिए डालेंगे, तो आपका सीड का स्प्राउटिंग में प्रॉब्लम आता है, क्योंकि वो एक ऐसा मीडियम है जिसमें अगर आप सीड डालेंगे, अगर आपका पानी का टेम्परेचर लो है तो आपका सीड स्प्राउट होने में इश्यूज आ जाते हैं। तो कभी भी पानी का टेम्परेचर 20-22 के ऊपर रखो, फिर वो सोकिंग के टाइम या फिर आगे जब आप पानी वो यूज़ करते हैं fodder के ऊपर, उस वक्त भी आपको पानी का टेम्परेचर देखना है। 20-22 के ऊपर आपका पानी का टेम्परेचर होना चाहिए। ये एक बेसिक चीज़ें मैंने आपको बताई है, अगर ये आप कंट्रोल करेंगे तो आपको fodder उगाने में कोई इश्यूज़ नहीं आएंगे। Thanks for watching this video.